नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे साउथ इंडियन चटनी जो इडली और डोसे के साथ खाई जाती है, और रवा इडली बनाएँगे जो इंस्टेंट बनेगी। और ये 15 से 20 मिनट के अंदर हमारा रवा इडली बन के देखिए सॉफ्ट सॉफ्ट सा तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले हम चटनी बना लेते हैं। तो पैन या कढ़ाई में हम एक छोटी सी कटोरी से हम चना दाल डालेंगे और उसको थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए हम भुनेंगे। उसके बाद उसी कटोरी से हम एक कटोरी मूंगफली के दाने को भी ले लेंगे और साथ में दोनों को हमें रोस्ट करना है। तो दोनों में थोड़ा सा सोंधापन आना चाहिए। धीमी आंच में हम इसे रोस्ट करेंगे बिना घी या तेल का हम, और इसे हमें रोस्ट कर लेना है कम से कम तीन से चार मिनट तक। इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। इसके बाद इसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्च तीन और दो हरी लाल मिर्च डाल देंगे, तीखा जो अपने अनुसार, और थोड़ा सा हम लहसुन की कलियाँ डाल लेंगे तो इससे हमारे चटनी में बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और सबसे आखिर में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच नारियल का बुरादा। इसके जगह पे ताज़ा अगर नारियल मिल जाए तो वो भी बहुत अच्छा होगा। तो नारियल का इसमें मात्रा होना चाहिए तो बहुत ही टेस्टी ये चटनी बन के तैयार होती है। तो जब हमारा जो चटनी का मिश्रण ठंडा हो जाए तो इसे क्या करना है, हमें ड्राई पहले पीस लेना है, पानी हम बाद में डालेंगे। तो सबसे पहले सूखा इसे पीस लेंगे। तो इसमें क्या करना है, हमें ढक्कन लगा करके इसे हमें पीस लेना है, बिना पानी का पीसेंगे हम। तो ये देखिए सूखा सा ड्राई सा पिसा गया है। और इसमें अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक जो होगा थोड़ा सा अच्छा रहेगा। और साथ में इसमें खट्टापन के लिए हम इमली डालेंगे। तो यहाँ दो इमली का पीस है जिसे पानी में हमें अच्छी तरह से सोक कर लेना है और मसल मसल के इसका पानी डालेंगे तो इससे चटनी में ना बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो ये हमारा इमली का पल्प आ गया और साथ में हम एक कटोरी और पानी डाल करके इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा हमारा चटनी तैयार हो गया है। तो किसी भी डिश में हम इस चटनी को निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी, एकदम बहुत ही बढ़िया साउथ इंडियन चटनी जो है बन के रेडी हो गया है। तो अब इसमें हम तड़का लगा देंगे। तो राई और लाल मिर्च का हम तड़का लगा देंगे इसमें। तो तड़का वाला जो क्लिप है हमसे मिस हो गया, इस वजह से इसमें नहीं ऐड है। तो इसके बाद अब हम बनाएँगे अपना रवा मिक्स जो है, इडली का मिक्स बनाएँगे। तो कढ़ाई में हम यहाँ पे ज़्यादा नहीं, एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच राई का दाना। साथ में है उड़द दाल और चना दाल एक एक बड़ा चम्मच डाल देंगे और इसे हमें इसी तेल में रोस्ट करना है। तो इससे हमारे जो इडली में बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा, टेस्ट आएगा। और साथ में इसमें डालेंगे हींग डालेंगे थोड़ा सा, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब ये अच्छी तरह से जब तैयार हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे रवा। तो रवा इसमें हम डालेंगे तीन कटोरी। अगर ये आपका इडली मिक्स अगर बनाना हो, प्रीमिक्स जो बना करके आपको ज़्यादा तैयार करना हो तो आप एक केजी का बना सकते हैं, बना के रख सकते हैं, हाफ़ केजी का बना के रख सकते हैं। तो ये बना के रखने से क्या होगा कि आप बहुत ही जल्दी सुबह का टाइम रहे और फटाफट से आप इसमें इडली बना सकते हैं। इसका आप उपमा बना सकते हैं। तो इतना तैयार होगा ना तो बहुत ही फटाफट काम होता है। तो बिल्कुल लो फ्लेम में हम इस सूजी को तो तीन से चार मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि हमारे सूजी का कच्चापन जो मॉइस्चर वगैरह होता है ना, वो हमारा निकल जाए, जिससे कि ये ज़्यादा समय तक टिकता है। तो इस तरह से आप ज़्यादा रूप में बना करके इसका प्रीमिक्स भी बना के रख सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा जो है रवा अच्छी तरह से भुन गया है। तो ये तड़के वाली जो है ना इंस्टेंट इडली तो बहुत ही बढ़िया बनता है। तो अब गैस को बंद करके इसको हमें ठंडा करने के लिए रख देना है। तो किसी भी बड़े बर्तन में डाल करके इसे हमें फैला लेना है, जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। जब ठंडा हो जाएगा तो किसी भी डब्बे में आप इसको बंद करके रख सकते हैं और सुबह के टाइम में आप जो भी बनाना चाहते हैं रवा से बना सकते हैं। तो हाथों से देख ले, जब बिल्कुल ठंडा हो जाए तो इसे हमें क्या करना है, किसी भी सूखे डब्बे में अच्छी तरह से इसे बंद करके रख लेना है। तो ये एक तरह से रवा इडली जो इंस्टेंट इडली है उसका प्रीमिक्स बन करके ये तैयार हो गया है। तो गरम ना रखें, जब तक ठंडा ना हो जाए तब तक इसे हमें नहीं रखना है। तो इस तरह से देखिए ये फटाफट रवा का प्रीमिक्स बन करके तैयार हो गया है। और इसे आप क्या करना है, ढक्कन से बंद करके इसे अच्छी जगह तरह से रख लेना है।
तो आज इसी से हम बनाएँगे अपना रवा इडली। तो किसी बड़े बोल में हम इसे रखना है। तो दो कटोरी हम इसमें ले लेंगे अपना प्रीमिक्स और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार हल्का सा नमक ले लेंगे और एक छोटी कटोरी दही ले लेंगे। तो दही से क्या होता है कि इसमें बहुत ही सॉफ्टनेस आ जाता है और इसमें जब जो भी हम डालेंगे एक्टिवेट होने के लिए तो इसके संपर्क में बहुत ही अच्छे से हमारा जो इडली है ना फ्लफ़ी होगा, बिल्कुल सॉफ्ट सा हो जाएगा। तो थोड़ा पानी डाल के इसे हमें क्या करना है, मिक्स कर लेना है। तो सूजी में जो पानी जो है ना वो थोड़ा सा एब्जॉर्ब होगा, जिससे हमारा इडली सॉफ्ट होगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है, फेंट लेना है। और अब इसे क्या करना है, ढक करके पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देना है हमें। तो ये हमारा हो गया दस मिनट। तो हमारा देखिए ये जो रवा है कितना ड्राई हो गया है, पानी सोख हो गया है इसमें। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको हम थोड़ा सा बैटर बनाएँगे गाढ़ा सा। तो एक बार में हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमारा जो बैटर है ना पतला हो जाएगा तो फिर इडली अच्छी नहीं बनेगी। तो थोड़ा थोड़ा करके एक एक दो दो चम्मच करके हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच खाने वाला मीठा सोडा और इसके ऊपर हम नींबू का जो है आठ से दस बूंद डाल देंगे, जिससे ये एक्टिव हो जाएगा और ये बहुत ही हमारा बैटर फ्लफ़ी होगा। इसके जगह पे आप इनो का जो सैशे होता है ना वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरह से ये फटाफट से हमें तैयार कर लेना है। और इधर प्रेशर कुकर में भी हमने दो गिलास पानी डाल दिया है गर्म होने के लिए। अब इसमें अंदर ऑयल लगा देंगे और एक एक बड़ा चम्मच डालेंगे इसका मिक्स और इडली हमारा इसी में सांचे में तैयार होगा। तो जिसके पास जो भी है सांचा उसी में आप बनाइए, बड़ा भी छोटा भी, इससे भी छोटे साइज़ का इडली का होता है सांचा। तो इस तरह से आप इसमें भर लीजिए। तो हल्का सा ऑयल लगा लेने से क्या होता है, आराम से ये निकल जाता है। तो ऑयल ज़रूर लगाइए इसमें। और इस तरह से हम सभी सांचों में अपना जो है बैटर डाल देंगे। तो इस तरह से ये जो हमारा तैयार हो जाएगा। थोड़ा टैप कर लेंगे और इसे हमें लॉक कर लेना है।
तो इस तरह से एक बार में हमारा बारह पीस इडली बन करके रेडी हो जाएगा। तो इधर हमारा जो प्रेशर कुकर में पानी भी है, वो भी गर्म हो चुका है अच्छी तरह से। तो अब इसमें हम डायरेक्ट डाल देंगे और डाल के हम इसे ढक्कन लगा देंगे, जिसका हमें सीटी निकाल लेना है। सीटी निकाल के इसे हमें बंद करके और हाई फ्लेम में दस मिनट तक इसे हमें पका लेना है, स्टीम कर लेना है। तो देखिए ये हमारा इडली तैयार हो गया है। तो अब इसे बाहर निकाल के इसे हमें ठंडा करने के लिए रख देना है। तो जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसे हमें निकालने में आसानी होगी। तो देखिए अब हमारा इडली भी ठंडा हो चुका है। तो चम्मच के हेल्प से इसे हमें निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल नहीं लग रहा है और बहुत बढ़िया ये हमारा इडली बन करके तैयार हो गया है। तो स्पून के पीछे वाले भाग से हम थोड़ा सा भी करेंगे ना तो अच्छी तरह से ये निकल आया। और इसी तरह से सभी इडली को हम निकाल लेंगे। तो ये जो है हमारा इडली तड़के वाली है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी फ्लफ़ी बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है हमारा इडली। तो देखिए इस तरह से दो बैच में हमारा इडली जो है वो पूरा रेडी हो जाएगा। और बहुत ही सॉफ्ट बना है दोस्तों, देखिए। बहुत ही स्पंजी बना है। तो इस तरह से हमारा इडली जो है वो बन के तैयार हो गया है और साथ में साउथ इंडियन चटनी है। तो चटनी के साथ इसे सर्व करें और बनाएँ, दोस्तों को खिलाएँ। आपको ये इडली बनाने की रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब।